देखिए, जो हमारे दोस्तों स्प्लिट एसी होती है, उसमें क्या होती है, आउटडोर की पीसीबी अलग होती है इन्वर्टर मॉडल में और इंडोर पीसीबी अलग होती है। इसमें देखिए, जो हमारा इंडोर में मोटर लगा होता है, उसमें दो तीन चीज़ें होती हैं। उसमें ये चार पाँच चार तो यहाँ पर रिले लगी हुई है, एक बड़ी रिले होती है। ये रिले होती है हमारी कंप्रेसर की और अगली रिले यहाँ होती है हमारी स्विंग मोटर की। अब देखिए दोस्तों, आप इसे बिना यूनिट में लगाए कैसे टेस्ट कर सकते हैं, मैं आपको बताता हूँ। देखिए, ये हमारा फ़ेज़ का वायर, ये हमने मीटर में लगा रखा फ़ेज़ का वायर और हमने इसमें मीटर का न्यूट्रल जो है डायरेक्ट कर रखा है ऑलरेडी। तो जैसे मैंने फ़ेज़ का वायर यहाँ पे ये वाला आ रहा है, मतलब सीधे हाथ की तरफ है, तो देखिए मैं चेक करता हूँ तो देख सकते हैं यहाँ पे, ये देखिए मैं इस वाले में चेक कर रहा हूँ यहाँ पे, यहाँ यहाँ देखिए सर आप, ये देखिए इस पर चेक लगा ना फ़ेज़ वाले पे, ये यहाँ पे, तो तुरंत ही हमारा दोस्तों जो है ना वहाँ पे मीटर बिल्कुल अच्छे से काम कर रहा है। देखिए विंडो एसी की है।
जय श्री राम दोस्तों SK vlog official में आप सभी का स्वागत है। कैसे आप सब, आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आप सभी देख सकते हैं हमारे पास यहाँ पर पीसीबी रखी हुई है। यहाँ पर whirlpool की यहाँ पर आपको पीसीबी ये देखने के लिए मिल जाती है। ये विंडो एसी मैं आपको बता देता हूँ, ये कोई ऐसा नहीं है कि जो आपके नॉर्मली घर में लगे होते हैं ये इंडोर एसी, ऐसा नहीं है। ये आउटडोर एसी आपने देखा होगा, ठीक है। whirlpool इसके यहाँ पर आप कंपनी देख रहे होंगे। तो आप इसको अपनी यूनिट के अंदर ना लगा करके भी इसको इस तरह से बाहर से चेक कर सकते हैं, इसके अंदर क्या फॉल्ट है, मतलब जो भी है आप इसको बिना यूनिट के अंदर लगाए भी इसको आसानी से आप चेक कर सकते हैं। तो आपको सर बताएंगे इसके बारे में, पूरी इन्फॉर्मेशन देंगे। तो जो भी चैनल पर नए प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लेना, जिन्होंने कर रखा बहुत अच्छी बात है। चलिए स्टार्ट करते हैं।
देखिए, जो हमारे दोस्तों स्प्लिट एसी होती है, उसमें क्या होती है, आउटडोर की पीसीबी अलग होती है इन्वर्टर मॉडल में और इंडोर पीसीबी अलग होती है। अब इसमें क्या है, ये है हमारी दोस्तों विंडो एसी की पीसीबी। इसमें देखिए, जो हमारा इंडोर में मोटर लगा होता है उसमें दो तीन चीज़ें होती हैं। उसमें ये चार पाँच चार तो यहाँ पर रिले लगी हुई है, एक बड़ी रिले होती है। ये रिले होती है हमारी कंप्रेसर की और अगली रिले यहाँ होती है हमारी स्विंग मोटर की, यानी कि जो आपके जैसे वो हवा देने का है ना, ऐसे ऐसे मोशन करता है, धीरे धीरे जो ऐसे मोशन करता है, तो उसमें एक छोटा स्विंग मोटर लगा होता है, ये होती है स्विंग की, लिखा हुआ है। फिर लिखा हुआ है हाई, तो जो आपकी हाई स्पीड पे जो फ़ैन चलेगा उसकी हाई की तार यहाँ पे होती है, जो कि दोस्तों हमारी ब्लैक कलर की होती है। फिर मीडियम वाली लाइन लिखी हुई है, ये हमारी दोस्तों वाइट कलर की होती है, और रेड वाली हमारे लो कलर, मतलब जो रेड वाला यहाँ पे लिखा हुआ है लो, वो हमारे रेड वाला वायर लगता है यहाँ पे फ़ैन का। मतलब तीन आपके फ़ैन में चार वायर होते हैं टोटल। एक ब्लैक तो हमारा न्यूट्रल यहाँ पे लग जाता है, यहाँ पे जैसे कि पीसीबी पे भी लिखा होता है, पीसीबी इस पे तो नहीं लिखा, वहाँ पे लिख रहा है साफ साफ देख सकते हैं, ये लिखा हुआ है न्यूट्रल। तो दोस्तों यहाँ पे तीन न्यूट्रल रहते हैं, एक तो दोस्तों वो कंप्रेसर का न्यूट्रल, एक मेन लाइन का न्यूट्रल और एक हमारा दोस्तों स्विंग मोटर का न्यूट्रल हो जाता है। तो ये होता है फ़ैन, किसी किसी में ऐसा होता है कंप्रेसर में डायरेक्ट न्यूट्रल गया होता है, तो स्विंग मोटर का यहाँ होता है, फ़ैन का भी यहाँ पे होता है। तो इसमें न्यूट्रल दोस्तों आया हुआ है, यहाँ पे तीन न्यूट्रल होते हैं, कोई से में भी लगा लो, बात एक ही है। अब देखिए दोस्तों, आप इसे बिना यूनिट में लगाए कैसे टेस्ट कर सकते हैं, मैं आपको बताता हूँ। देखिए, ये हमारा फेज़ का वायर, ये हमने मीटर में लगा रखा फेज़ का वायर और हमने इसमें मीटर का न्यूट्रल जो है डायरेक्ट कर रखा है ऑलरेडी। तो जैसे मैंने फेज़ का वायर यहाँ पे ये वाला आ रहा है, मतलब सीधे हाथ की तरफ है, तो देखिए मैं चेक करता हूँ तो देख सकते हैं यहाँ पे, ये देखिए मैं इस वाले में चेक कर रहा हूँ यहाँ पे, यहाँ यहाँ देखिए सर आप, ये देखिए इस पर चेक लगा ना फेज़ वाले पे, ये यहाँ पे, तो तुरंत ही हमारा दोस्तों जो है ना वहाँ पे मीटर बिल्कुल अच्छे से काम कर रहा है। देखिए अब मैं हटाता हूँ, बंद हो गया, ये लगाता हूँ, चल गया। तो हमारा दोस्तों ऐसा होता है जब हमारी पीसीबी अच्छे से काम करती है तो ये रिले ट्रिप होके तुरंत ही मतलब क्लिक होके वोल्टेज जाएगी इसमें बारह वोल्ट, तुरंत ही यहाँ पे सप्लाई आ जाती है। तो जैसे हम यहाँ पे लगा रहे हैं तो देखिए दोस्तों वहाँ पे लाइट जल रही है, देख सकते हैं, ठीक है ना। यहाँ पे देखिए हम हटा दिया, ये लगा दिया, हटा दिया, लगा दिया। अब आपको ये कंफर्म कैसे करना है कि रिले चालू है नहीं है, तो जैसे यहाँ पे तार को लगे लगे रहने देना है और अपने एसी को यूनिट को आपको ऑफ करना है। तो यहाँ से देखिए ऑफ का बटन है, तो अब मीटर की तरफ भी देखना और तार की तरफ भी देखना। तो मैं यहाँ से बंद कर दिया, तो बंद हुआ। यहाँ पे क्लिक देसी बजा, मतलब ये हमारी जो रिले है वो बंद हुई, इसका मतलब कंप्रेसर यहाँ से बंद हो गया। अब यहाँ पे दोबारा चलाएंगे, वही दो तीन मिनट बाद अपने कंप्रेसर की लाइन आ जाएगी। तो पहली रिले हमारी चेक होगी, ये रिले हमारी ओके है, इसकी आउटपुट सही है। अब आ जाती है स्विंग, क्योंकि यहाँ पे अगर आप फेज दे रहे हो ना, ये चीज़ याद रखो, यहाँ पे अगर फेज दे रहे हो यहाँ पे तो सारी रिले के आउटपुट से फेज ही आउटपुट होएगा, ठीक है। अगर यहाँ न्यूट्रल दोगे तो सभी से यहाँ पे न्यूट्रल आउटपुट होएगा। तो अब यहाँ पे सबका फेज आउटपुट होएगा। तो पहले स्विंग पे लगा, देखिए यहाँ पे स्विंग मोड एक्टिवेट हम पहले यहाँ से बंद करते हैं। स्विंग मोड एक्टिवेट था, बंद कर दिया। स्विंग मोड पे हमने ये वायर लगा दिया, यहाँ पे कोई आउटपुट नहीं है, देख सकते हैं मीटर में। अब जैसे ही मैं स्विंग का ये दबाऊंगा, ये मैंने दबाया, तुरंत ही वहाँ देख सकते हैं आउटपुट आ गया। इसका मतलब क्या है, रिले काम करिए, देखिए बंद चालू बंद चालू बंद चालू, ये देखिए, ये देखिए, ठीक है ना। जैसे मैं बंद कर रहा हूँ तो यहाँ पे अगर इंडिकेटर आ रहा है तो वहाँ पे भी इंडिकेटर चल रहा है। तो हम यहाँ से बंद करता हूँ तो बंद हो गया। इसका मतलब ये वाली स्विंग की जो रिले है ये बिल्कुल परफेक्टली काम कर रही है, कोई दिक्कत नहीं है। फिर आ जाते हैं यहाँ हाई पे, यहाँ लिखा हुआ है हाई, तो हम हाई वाली पे ये वाला तार लगाते हैं फेज वाला, या आप ये एक काम भी कर सकते हैं, एक सौ वाट का बल्ब ले लो, एक यहाँ पे न्यूट्रल पे लगा लो और एक यहाँ पे लगा लगा के देख लो, तो उससे भी कर सकते हो। लेकिन मैंने यहाँ पे ऐसा सिस्टम बना रखा जो मैंने आपको बता दिया। अब मैंने यहाँ पे हाई पे लगाया, अब मुझे हाई की रिले चेक करनी है कि हाई वाली ये काम कर रही है नहीं कर रही है। तो ये हाई मीडियम लो किस चीज़ के हैं, तीन चीज़, ये फ़ैन के। तो फ़ैन के लिए यहाँ पे लिखा हुआ है फ़ैन स्पीड, यहाँ पे लो मीडियम हाई, देखिए साफ साफ लिखा है, जैसे जैसे यहाँ लिख रहा है सेम है ये देखिए हाई मीडियम लो। तो अब ये कितने पे है, लो पे। मैं इसको हाई पे लेके जाता हूँ, ये यहाँ से गया, यहाँ से आया, तो तुरंत ही देखिए यहाँ पे लाइट जल गई, ये हाई पे लाइन आ गई, देख सकते हैं। अब मैं यहाँ से चेंज करता हूँ, देखिए लाइन अब हाई पे है, बाकी और पे तो नहीं है, मीडियम और लो पे नहीं है, अब हाई पे है लाइन। अब तुरंत ही यहाँ पे मैं चेंज करता हूँ, अब ये कहाँ पे आ गया, लो पे, तो हाई की चार लाइन चली गई, अब ये लो पे आ गया होगा, ये देखिए तो लो पे लाइन आ गई है। तो इसका मतलब ये वाली रिले ओके है, ये वाली भी ओके है। अब रह गई बीच वाली। अब चलिए दोस्तों यहाँ से मीडियम पे करते हैं, फैन को बटन दबाते हैं, ये मीडियम पे आ गया। तो अब देखिए लो की ख़त्म हो गई, हाई की भी ख़त्म हो गई, अब आ गए मीडियम पे। तो देखिए दोस्तों मीडियम की भी लाइन चल रही है। तो ये देखिए दोस्तों ये मीडियम पे आया, तुरंत ये काम करा, ये देखिए मीडियम पे आया। तो मतलब ये चारों लाइन हमारी ओके हैं, इसका मतलब हमारी चारों रिले ओके हैं। और पांचवी दोस्तों जो हमारी ये कंप्रेसर की, ये भी हमारी ओके है। जैसे ही यहाँ पे लाइन रुक जाएगी तो दोस्तों उसमें हमारा ये लाइन यहाँ पे भी पांचवी आ जाएगी। अभी देख सकते हैं यहाँ पे कूल की लाइट जो है ब्लिंक कर रही है। जैसे यहाँ पे तीन, दो, ढाई मतलब तीन, सवा तीन मिनट का समय होता है पीसीबी में, तीन मिनट का होता है। जैसे ये लाइट ब्लिंकिंग होना बंद हो जाएगी, रेगुलर चलेगी, उसके बाद यहाँ पे ये रिले ऑन हो जाएगी और आउटपुट आनी शुरू हो जाएगी। ये अभी आउटपुट आने वाली है इसकी दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे सोलह पे चल रहा है टेम्परेचर। और जब हम यहाँ से बंद करते हैं तो बंद हमारी रिले भी होनी चाहिए, जैसे हमने वीडियो के शुरू में ही दिखाया था आपको। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे रिले जो है, ये ये कूल की लाइट जो है, ये रेगुलर रुक जाएगी। और यहाँ पे देखिए, ये रुक गई ना, और तुरंत यहाँ आउटपुट आ गई, तो इसका मतलब हमारे पीसीबी ओके है। तो ऐसे चेक कर सकते हैं आप बिना यूनिट में लगाए पीसीबी को कि कैसे कैसे सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी।
तो दोस्तों आप सभी ने देखा होगा मतलब यहाँ पर रिले वगैरह आप किस तरह चेक कर सकते हो। और वह सर एक चीज़ और बताइए, इसके अंदर मतलब ज़्यादातर नॉर्मली दिक्कत क्या आती है जो हमारी पीसीबी होती है?
नॉर्मल दिक्कत क्या आती है, हमारी रिले ख़राब हो जाती है, इनकी पिनें गल जाती हैं या हमें पिनें रिप्लेस करनी पड़ती हैं। जैसे हमें हमने इसका करी थी, इसमें सेम ऐसा ही फॉल्ट था, इसकी पिन गल गई थी, हमने इसे रिपेयर कर दिया है, ठीक हो गई है।
बिल्कुल, ये आप देख सकते हैं यहाँ पर जंपर लगा रखा है सर ने।
हाँ यहाँ पे जंपर लगा रखा है एक तार।
यहाँ देखिए ये वाइट वाइट कलर का दिख रहा होगा आपको, ठीक है।
हाँ यहाँ पे तो या तो इसमें रिले ख़राब होती है या सिर्फ इसमें एक ही सेंसर ख़राब होता है, या इसका मेन जो ट्रांसफार्मर जीरो बारह का ये ख़राब होता है, बाकी इसमें कोई फॉल्ट नहीं आता है।
तो ये काफ़ी अच्छे तरीके से कर रखा है। तो सर इसमें जो सेंसर लगा होता है मतलब जो आपकी
ये टेन के का रूम सेंसर होता है, यहाँ पे लिखा हुआ है साफ साफ रूम सेंसर। कॉयल सेंसर की इसमें कोई ज़रूरत नहीं रहती, वो प्रोटेक्शन अपने आप सेट कर लेता है।
तो
सिर्फ इसमें रूम सेंसर लगता है टेन के का।
तो जो इसमें जो मतलब सेंसर होते हैं इंडोर और ये विंडो वाले में सब सेम ही होता है ये।
सिर्फ एक ही सेंस एक ही सेंसर, हाँ इंडोर आउटडोर में मतलब सेम सही है एक तरह से कह सकते हो, लेकिन एक ही सेंसर होता है इसमें सिर्फ।
बिल्कुल दोस्तों, तो यहाँ पर ना एक चीज़ और है, यहाँ पर जो आपको बताया गया है ना, ये सारी चीज़ें मतलब ये स्टेप टू स्टेप होते हैं। यहाँ पर आपको कोई घबराने वाली बात नहीं है। आप अगर आप ना वीडियो देखोगे पूरी तो आपके समझ में आ जाएगी।
हाँ हाँ।
और ये बहुत आसान होती है रिपेयर करनी, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल रिपेयर नहीं होगी। और यहाँ पर इसका पूरा इंटरफेस आप देख लीजिए। और ये वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट में जरूर बता देना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। ऐसी वीडियो देखने के लिए प्लीज़ बने रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय श्री राम दोस्तों।